नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुधा मौर्य आपका हमारे चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम कहानीकार काशीनाथ सिंह की कहानी वे तीन घर की समीक्षा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। काशीनाथ सिंह साठोत्तरी पीढ़ी के सशक्त एवं महत्वपूर्ण कथाकार हैं। इन्होंने अपनी कहानियों के माध्यम से आधुनिक जीवन की विडंबनाओं से ग्रस्त आदमी की स्थिति को कहानियों में चित्रित किया है। उनकी वे तीन घर कहानी दलितों के भीतर के अंतर्विरोध को व्यक्त करती हुई कहानी है। इसका शीर्षक संक्षिप्त एवं कौतूहलवर्धक है। शीर्षक पढ़ते ही उसके प्रति एक रुचि जागृत होती है कि ये तीन घर कौन से हैं और इनमें ऐसा क्या है, यह जानने की उत्सुकता उत्पन्न होती है। धीरे धीरे कहानी की कथा वस्तु के साथ ही इसकी शीर्षक की सारगर्भिता समझ में आ जाती है। कहानी के तत्वों के आधार पर इसकी समीक्षा निम्नवत है। नंबर वन, कथावस्तु। इस कहानी की कथावस्तु दलित जीवन से संबंधित है। इसमें दलितों की अगुवाई करते हुए विपतराम और अपनी जड़ से अलग होते हुए ब्राह्मण मदन, जो स्कूल के मित्र हैं, उनकी आपबीती प्रकट हुई है। इन दोनों में अत्यधिक प्यार, अपनापन एवं वैचारिक मोहब्बत है। विपत के पिता गांव के ठाकुर जुगल सिंह के हलवाहे और माँ रोपनी, बुवाई एवं कटाई करती थीं। गांव की पढ़ाई के बाद वे बिछड़ गए। विपत ने शहर में नेता बनकर प्रसिद्धि प्राप्त की। एक दो बार चुनाव के मैदान में भी उतरे पर चुनाव हार गए, लेकिन उनकी हैसियत बढ़ गई थी। इधर मदन जिद की हद तक उसूलों पर टिके रहने वाले व्यक्ति थे। उनके मातहत कर्मचारी उन्हें पीठ पीछे पागल हाकिम कहा करते थे। अफसर बिना वजह जवाब तलब करते और कई बार निलंबन की स्थिति भी पैदा हुई। घर में भी वे लोगों का विश्वास नहीं पा सके। उनके बच्चों ने अच्छे स्कूलों का मुंह नहीं देखा। एक सयानी लड़की अनब्याही एमए बीएड के बाद भी लगातार पढ़ती जा रही थी। उनकी जिद थी कि बेटी कुंवारी रहे, पर वे दहेज बिल्कुल नहीं देंगे। जब से उनका तबादला इस नगर में हुआ है, उनके मन में विपद से मिलने की इच्छा बलवती हो गई थी। कई सालों बाद एक दिन अचानक उनकी मुलाकात विपद से हो गई और विपद जबरदस्ती उन्हें अपने घर ले आए। रास्ते में बातों बातों में पता चला कि विपद अब घसियारी टोला में नहीं रहते हैं, क्योंकि वहाँ बहुत गंदगी थी। उन्होंने अपने बिरादरी के मोहल्ले से अलग तथा कथित बड़े लोगों के बीच घर बना लिया है। साथ ही साथ वे अपनी जाति के लोगों की दुर्दशा उत्पीड़न की बात भी करते हैं।
वे मदन से कहते हैं कि अगर तुम हमारे घर पैदा होते तो पता चलता कि चमार होना क्या होता है। एक तरह से विपत कथनी में तो सिद्धांतवादी हैं, सत्ता का पर्दाफाश करने वाले, सर्वहारा को एकजुट करने वाले हैं, पर करनी में अपनी ही जाति के लोगों को हिकारत से देखते हैं। विपत अपनी पत्नी और बच्चों से भी मदन को मिलवाते हैं। उनकी अनपढ़ पत्नी गाँव में ठाकुरों के यहाँ गोबर पानी का काम करती थी, पर अब सभ्य समाज में रहते रहते उन्हें उठना बैठना, पहनना ओढ़ना सब सीख गई हैं। उनकी पत्नी भी कहती है कि उनके मोहल्ले में रहने वाले उन तीन घरों से बात ना की जाए जो उसी की जाति के हैं। उनके बच्चे भी अंग्रेजी स्कूल में पढ़ते हैं, परंतु सफ़ेद पोशों के बच्चे उनके साथ खेलते नहीं, इसलिए उन्हें सामने वाले तीन घर के गंदे बच्चों के साथ ही खेलना पड़ता है और नेतागिरी की कमाई ही विपत की हैसियत को बढ़ा रही है। अपनी बड़ी बेटी की शादी में विपत ने दहेज भी भरपूर मात्रा में दिया। बच्चों से मिलने के बाद मदन चलने की अनुमति मांगते हुए विपत को समझाते हैं कि तुम खुशी और संतोष से उधर जा रहे हो जिधर हम रह के बर्बाद हो चुके हैं, और यह कहकर स्वाभिमान एवं विजय के भाव से बाहर निकल जाते हैं। लेकिन बाद में उन्हें अपने रास्ते के बारे में आशंकाएँ होने लगी। उन्हें लगा कि 45 साल से उन्होंने जिस महानता को जिया उससे उन्हें क्या मिला? जमा, मकान, जायदाद, बाप, भाई, बीबी, बेटों, किसी का भी सुख उन्हें नहीं मिला। वे भी बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में पढ़ा सकते थे, बीबी को गहने कपड़ों से लाद सकते थे, बंगले में रहते, चेतक स्कूटर खरीद सकते थे, पर वे समाज, व्यवस्था, सत्ता, जुल्म के बारे में सोचते रहे और घूस न लेने वाले कर्मचारी के रूप में लोगों के बीच उपहास का पात्र बनते रहे। वो भी सुखी और निश्चिंत हो सकते थे। अचानक वे चौंक पड़े कि कहीं वे विपद के रास्ते ही तो नहीं सोच रहे हैं। उन्होंने जेब से रुमाल निकालकर आंखों पर थपथपाया और यही कहानी का अंत हो गया। इस प्रकार कहानी की कथावस्तु रोचक एवं आकर्षक है। नंबर दो, पात्र एवं चरित्र चित्रण। कहानी में पात्रों की संख्या अल्प है। मुख्य पात्र के रूप में ब्राह्मण मदन और दलित विपतराम सम्मुख आते हैं। मदन पात्र जिद की हद तक उसूलों पर टिका रहने वाला है, तो इसके विपरीत विपत समझौतावादी पात्र है, जो अपनी ही जाति के लोगों को हिकारत से देखता है तथा तथा कथित बड़े लोगों के बीच शामिल होने के लिए प्रयासरत है। विपत की पत्नी भी दलित वर्ग से संबंधित है और दलित वर्ग से संबंध रखने में असहज है।
इसके अलावा विपत के दो बच्चे एवं पड़ोस के यूनिवर्सिटी के दुबे जी पात्र के रूप में सम्मुख आते हैं। मदन की पत्नी एवं बच्चों का मात्र ज़िक्र ही आया है। सभी पात्रों का चरित्र उनकी वर्गगत विशेषता के साथ प्रकट हुआ है। नंबर तीन, कथोपकथन या संवाद योजना। प्रस्तुत कहानी की संवाद योजना स्वाभाविक तथा गंभीर है। संवाद द्वारा पात्रों के चरित्र पर अच्छा प्रभाव पड़ा है तथा कथानक को गतिशीलता प्राप्त हुई है। विपत के संवाद दलित समाज के नेतृत्व को प्रकट करते हुए उसकी दास्तान को पूरी ईमानदारी से प्रकट करते हैं। इसकी संवाद योजना कहीं संक्षिप्त तो कहीं विस्तृत है। संवाद पात्रानुकूल है और पात्रों के चरित्र में भी सहायक है। संवाद का एक उदाहरण द्रष्टव्य है, जो पात्रों की मना स्थिति एवं व्यक्तित्व पर अच्छा प्रकाश डालता है। भाई साहब, उन्होंने परिचय की नौबत ही नहीं आने दी और शुरू कर दिया। सबसे अच्छा यह है कि इधर में कोई आलतू फालतू लोग नहीं हैं। आलतू फालतू को घसियारा, घसियारी टोला के संदर्भ में विपत ने जैसे ही समझाना शुरू किया कि भाभी ने रोक लिया। मतलब कि इधर बाजू में स्पटर साहब हैं और उधर बाजू में यूनिवर्सिटी के लीचड़ साहब। जैसा वह सामने के तीन घर छोड़ के बाकी माहाल में बाबुआन लोग हैं। तीन घर छोड़कर क्यों? वे कौन हैं? मदन ने पूछा। ऊहूँ। मदन के बेवकूफ़ी भरे सवाल से खींचकर जिसकी उन्हें जरा भी उम्मीद नहीं थी, भाभी ने हिकारत से मुँह बनाया। ऊह, होंगे कोई, मैं क्या जानूं। उनके लगातार बोलने से विपत थोड़े संकट में फंसे लग रहे थे। उन्होंने सारी बातों को ना सुनते हुए भाभी से मुस्कुराकर पूछा, जानती हो कौन है ये? हमको एकदम से उर्वा समझते हो का? वे विपत की ओर घूम गई। इन्हें नहीं जानेंगे हम। इस प्रकार संवाद योजना आकर्षक है। नंबर फोर, वातावरण एवं देश काल। प्रस्तुत कहानी में सजीव वातावरण की सृष्टि हुई है। विपद दलित वर्ग के नेता किस्म के पात्र हैं, इसलिए इसका वातावरण जातिगत विद्रूपता को प्रकट करता है। जैसे विपद की संवाद योजना से दलित समाज की स्थिति यथार्थ रूप में अनुभूत होती है। बड़े बुर, बड़े बुरे दिन बिताए हैं हमने यार, जितनी जलालत झेली है हमने उसकी कल्पना नहीं कर सकते तुम। बामन के घर जाओ या ठाकुर के, खड़े रहो, बैठना हो तो मचिया या मोढ़ा कहीं से उपराओ और बैठ जाओ। कुआँ हम खोदे, लेकिन हमें पानी पीना हो तो चुल्लू बनाओ, तब पियो। गुड़ भी देंगे तो ऊपर से गिराएँगे या फेंकेंगे। लोक लो, अगर तुम हमारे घर पैदा होते तो पता चलता कि चमार होना क्या होता है। कहानी में विपत्ति के माध्यम से राजनीति एवं नौकरशाही का यथार्थ चेहरा भी प्रकट हुआ है। एक उदाहरण देखिए। चुनाव तो जानते हो, आदमी या सिद्धांत नहीं लड़ रहे हैं, या तो जातियाँ लड़ रही हैं या गुंडे बदमाश। जो बूथ पर कब्जा कर ले, जीत ले। हाँ, लड़ने से हुआ सिर्फ इतना कि जिलाधीश, पुलिस अधिकारी और दूसरे सभी बड़े लोग जान गए हैं। पहुँचो तो कुर्सी छोड़कर खड़े हो जाते हैं और सलाम कितने लोग ठोक रहे हैं, इसे अपनी आँखों से देख रहे हो। नंबर फाइव, भाषा शैली। प्रस्तुत कहानी की भाषा पात्रानुकूल है। इसमें तत्सम, तद्भव, देशज शब्दों के साथ ही उर्दू, फारसी एवं अंग्रेजी के शब्दों का अच्छा प्रयोग हुआ है, जैसे धर्मात्मा, जानवी, गरहन, तसला, डलिया, पाए लागी, जमाना, अमल, जमीन, मोहब्बत, अखबार, photo, speed breaker, booth, scooter, चाय, एस्ट्रे, मनई, स्कूल आदि। कहानी में मुहावरों का भी प्रयोग हुआ है, जैसे पीठ पीछे कहना, उल्लू समझना, माथा पीटना आदि। कहानी में पुनरुक्त शब्द जैसे फुसफुस, हा हा, झाँव झाँव, बारी बारी आदि का भी प्रयोग है। कहानी में अंग्रेजी के बिगड़े शब्द जैसे स्पटर, यूनिवर्सिटी का प्रयोग भी है। कहानी में सूक्ति वाक्य एवं अंग्रेजी पंक्ति का भी प्रयोग हुआ है, जैसे सांच की आँच बेअंदाज कड़ी होती है और think of devil and devil is there. इसमें ग्रहण के समय कोरस की भांति गीत गाते गीत गाते हुए डोमों की मांग याचना को प्रकट किया गया है, जैसे हाथी का दान, घोड़े का दान, सोने का दान, चांदी का दान, रुपए का दान, पैसे का दान और कुछ ना हो तो बासी रोटी का ही दान। साथ ही खेल खेल में बाल गीत गाने का भी उल्लेख है, जैसे हम तू गुइया मछली की चुइया, झूर झार भुइया, हमरी दुवरिया अइहा गुइया। कहानी में कहीं कहीं लोक तत्व के भी दर्शन होते हैं, जैसे कटे खेत में अन्न बीनते हुए, पुआल के गाज के नीचे की पहिया पोंछते हुए, बांस की खपच्चियों में डलिया और मौजी और खपच्चियाँ बनाते हुए, नीम की नन्ही नन्ही सीखों से पत्तल जोड़ते हुए। कहानी में वर्णनात्मक एवं भावात्मक शैली का प्रयोग हुआ है। इस प्रकार कहानी में भाषा शैली का सौंदर्य समृद्ध एवं संपन्न है।
नंबर छः, उद्देश्य। प्रस्तुत कहानी एक उद्देश्य परक कहानी है। इसमें कहानीकार ने दलित समाज की करुण कथा का चित्रण किया है। इसमें ग्रहण के वक्त लोगों से बासी रोटी का दान मांगने वाले दलित अब अपनी दशा सुधार कर समाज की मुख्य धारा में जुड़ने के लिए तत्पर नजर आते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि इस व्यवस्था से पार पाना किसी के बस की बात नहीं है, इसलिए व्यवस्था में शामिल होना ही एकमात्र विकल्प बचता है। विपतराम के शब्दों में, आरक्षण चलते हम में से जो भी अफसर या हाकिम हो रहे हैं, वे उस सारी जहालत और जलालत को भूलते जा रहे हैं और ठाकुरों ब्राह्मणों के बीच उठने बैठने में गर्व अनुभव कर रहे हैं। यह कहानी हमारे समाज के वर्णगत पूर्वाग्रहों तथा अंतर्विरोधों को बेनकाब करती है। इस प्रकार यह कहानी अपने उद्देश्य को प्रस्तुत करने में सक्षम है। निष्कर्षतः वे तीन घर काशीनाथ सिंह की एक विशिष्ट जाति केंद्रित कहानी है। यदि आपको यह विवेचन पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।